Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा टेस्ट नंबर 312 है, 312 है और आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग। हिंदी में इसे सामुदायिक स्वास्थ्य नर्सिंग कहा जाता है। जो हमारा डाटा होगा ये दोनों लैंग्वेज में आपको मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश में आपको एक साथ दिया गया है। ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी एनएचएम के द्वारा एग्जाम सेल किए जाते हैं या स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। UPSSSC का जो एएनएम का एग्जाम्स होने वाला है उसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये उनका टॉपिक है, उनको शायद ना पता हो कि कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग भी उसमें इंक्लूडेड है। बहरहाल ये टॉपिक स्पेशली नहीं लिखा गया कम्युनिटी हेल्थ, लेकिन कम्युनिटी हेल्थ के अंतर्गत बहुत सारे टॉपिक आते हैं जो उसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे कि वाटर बॉर्न डिसीज हो गई, वेक्टर बॉर्न डिसीज हो गई और बहुत सारे जो प्रोग्राम होते हैं वो सारे कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, आपका यह सिलेबस है UPSSSC ANM का, और आप किसी भी स्टेट से हैं, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी, ठीक है, मध्य प्रदेश, किसी भी स्टेट से, झारखंड, बिहार, सभी के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि काफ़ी अच्छा ये टॉपिक होता है। ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होंगे सभी के लिए very very important role play करेंगे। ऑल स्टेट के CHO Exams के लिए, एएनएम एग्जाम्स के लिए, Staff Nurse Exams के लिए, BSc nursing, post BSc nursing के एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, पीसीएस नर्सिंग ऑफिसर एग्जाम्स के लिए, AIIMS nursing, PGI nursing exams के लिए, एमपीएचडब्ल्यू के जितने भी एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए, ईएसआईसी नर्सिंग एग्जाम्स के लिए, सीआरपीएफ नर्सिंग, आर्मी नर्सिंग, सभी के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और हाँ, जो लोग हमारी एएनएम की पेड क्लासेज लेना चाहते हैं वो लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर, ये व्हाट्सएप नंबर होगा आपकी स्क्रीन पर, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, ये लिखा है six three zero six seven eight two nine one eight, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह, ठीक है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। जिन्हें भी एएनएम की पेड क्लासेस लेना है या किसी को भी हमारे पीडीएफ नोट्स परचेज करनी है तो वो लोग संपर्क करेंगे, अपना नाम लिखेंगे, ठीक है, अपना नाम लिखेंगे और अपने जिले का नाम लिखकर हमें मैसेज करेंगे, ठीक है। जो लोग भी एएनएम की पेड क्लासेस लेना चाहते हैं वो लोग इससे संपर्क करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमारी एएनएम की पेड क्लासेज स्टार्ट है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आज की आज से उनकी क्लासेज को और इंक्रीज कर दिया जाएगा। आज से थोड़ा उन्हें फास्ट पढ़ाया जाएगा, क्योंकि उनके लिए एक मंथ का टाइमिंग बचा हुआ है, ठीक है, एक महीने का समय, जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। आपका विद इन टाइम 10 से 15 दिन के अंदर आपका पूरा कंप्लीट कोर्स करा दिया जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपका रिविजन्स और जो मॉडल पेपर टेस्ट होंगे ये सॉल्व कराए जाएंगे आपको, ठीक है। आपकी अच्छी तरह से अब तैयारी कराई जाएगी, अब तैयारी में थोड़ा जोरी बरती जाएगी, ठीक है। तो जो भी लोग हमारी क्लासेज लेना चाहते हैं एएनएम की पेड क्लासेज, वो लोग ज्वाइन हो सकते हैं, ओके। जिन्हें भी लेना है ये व्हाट्सअप नंबर मेंशन किया गया है, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह, six three zero six seven eight two nine one eight, okay. चलते हैं, अच्छा क्लास को स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन नंबर, आप पहला पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। और हाँ, आपको हम बता दें जैसे कि यहाँ पर क्लासेस चलती हैं और पेड क्लासेस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। यहाँ पर पाँच से दस क्वेश्चन होते हैं, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं और वहाँ पर पहले आपका टॉपिक खत्म किया जाता है, थ्योरी पढ़ाई जाती है, फिर इसके बाद आपको एमसीक्यू, ठीक है। और आज से आपकी क्लासेस थोड़ा इंक्रीज की जाएंगी क्योंकि समय कम है और कोर्स जो भी है वो विद इन टाइम इंक्लूड करके कंप्लीट कर दिया जाएगा और रिविजन एमसीक्यू सब कुछ ज़्यादा मात्रा में आप कराए जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप पहला पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। Question number first, question number first पर पूछा गया समेकित बाल विकास सेवाएं कब प्रारंभ की गई थी? When was integrated child development services ICDS started? क्या होगा राइट आंसर इसका? सिलेक्ट कीजिए आप लोग, राइट आंसर क्या होगा। समेकित बाल विकास सेवाएं, इसे आईसीडीएस कहा जाता है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। समेकित की जगह यहाँ पर एक वर्ड आता है एकीकृत। क्या आता है? एकीकृत। इंटीग्रेटेड जो वर्ड लिखा है यहाँ पर, इसका मतलब होता है एकीकृत और समेकित, ठीक है, सभी को लेकर पूर्णतया मतलब होता है, ठीक है। आपको बताना है आईसीडीएस जो प्रोग्राम था कब स्टार्टेड किया गया था। कुछ पॉइंट होंगे, डिटेल्स को इसकी बिल्कुल ना करना जो आपके एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। ऑप्शन क्या होगा इसका right answer? Option B is the right answer, 1975, 1975, ठीक है। हिंदी इंग्लिश आप दोनों में पढ़िए इस डाटा को, ठीक है। समेकित बाल विकास सेवाएं जो आईसीडीएस प्रोग्राम थे 1975 में स्टार्ट किया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Option B. अब यहाँ पर जो डिटेल्स है इसे आप जरूर पढ़ें, ठीक है, इसे आप बिल्कुल भी नहीं स्किप करें। आपको अगर हिंदी इंग्लिश नहीं आती है तो आप क्या करेंगे, इस डिटेल्स को आप फिर भी पढ़ेंगे और समझेंगे, ठीक है। बाकी हम आपको प्रॉपर जिसमें ये इंग्लिश में दिया गया आपको हिंदी बताएंगे, ठीक है। ये लिखा है launched on the two October nineteen seventy five, ये जो प्रोग्राम था दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को स्टार्ट किया गया था। ये लिखा है आईसीडीएस का पूरा नाम। एग्जाम्स में ये भी पूछा जाता है कि आईसीडीएस का पूरा नाम क्या होता है, तो आप ध्यान रखेंगे इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज होता है। स्कीम एक तरह की स्कीम है, one of the flagship programme of the government of the India and represents one of the world's largest and unique programme for early childhood care and development. देखिए ये भारत सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया एक प्रोग्राम है और काफ़ी बड़ा प्रोग्राम है, एक तरह का यूनिक प्रोग्राम है जो कार्य करता है किसके लिए, early childhood care and development. जो बच्चे होते हैं, जो बच्चे होते हैं चाइल्डहुड में होते हैं, उनकी ये केयर करता है, डेवलपमेंट के लिए कई रास्ते खोजता है, या यूँ समझें कि आंगनवाड़ी के माध्यम से इनका केयरिंग किया जाता है, ठीक है। क्योंकि जो आईसीडीएस है इसी के अंतर्गत आंगनवाड़ी केंद्र आते हैं, ठीक है, आंगनवाड़ी केंद्र आते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे गए हैं, जो पॉइंट वाइज हैं इन्हें आप समझिए। लिखा है रेफरल सर्विसेज क्या क्या होती हैं, ये लिखा है children below six years pregnant and lactating mothers. यहाँ पर वो बच्चों को सम्मिलित किया जाता है, उन बच्चों को सेवाएं प्रोवाइड की जाती हैं जिनकी उम्र छः वर्ष से कम है। कितने से कम है? छः वर्ष से कम है। आपने अगर देखा होगा या जानते होंगे गांव वगैरह में छः साल तक के बच्चे या छः वर्ष से जो कम के बच्चे होते हैं वो यहाँ पर पढ़ते हैं। कहाँ पर? आंगनवाड़ी केंद्र पर, ठीक है। आंगनवाड़ी, ये लिखा है ए डब्ल्यू सी आंगनवाड़ी सेंटर, ठीक है, आंगनवाड़ी केंद्र पर वो लोग पढ़ते हैं जिनकी उम्र छः वर्ष से कम होती है। ये पॉइंट आप हिंदी में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं।
और यहाँ पर किन्हीं सेवाएं मतलब प्रदान की जाती हैं, सर्विस प्रोवाइडर की जाती हैं, तो वो प्रेग्नेंट जो महिलाएं होती हैं, ठीक है, प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं, यहाँ पर एएनएम कार्यकर्ता आती हैं, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता आती हैं, और भी CHO वगैरह भी यहाँ पर विजिटिंग करते हैं, कहाँ पर, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता में, ठीक है। तो जो लोग जो लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं, जो अपने बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं, उनके लिए भी कई चीज़ें, कई सेवाएं यहाँ पर सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए भी। नेक्स्ट यहाँ पर nutrition and health education, womens को जो 15 से 45 साल के बीच की होती हैं, ठीक है, उन्हें यहाँ पर एजुकेशन दी जाती है। कैसी एजुकेशन दी जाती है, उनकी कम्युनिटी से रिलेटेड या साख समुद्र मतलब जो क्लीनेस्ट से रिलेटेड और न्यूट्रिशन से रिलेटेड उनको यहाँ पर जानकारी दी जाती है। कितने वर्ष की महिलाओं को सम्मिलित किया जाता है, ये बात ध्यान रखना है, पंद्रह से पैंतालीस साल की महिलाओं को सम्मिलित किया जाता है। अगर हम बच्चों की बात करें तो बच्चों की एज क्या होगी, कितने वर्ष से कम बच्चों को यहाँ पर आंगनवाड़ी केंद्र पर लिया जाता है। आईसीडीएस पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपको एक वर्ड शायद पच ना रहा हो कि पढ़ा रहा है आईसीडीएस और आंगनवाड़ी की बात कर रहा है, जो आईसीडीएस है ना, आईसीडीएस, ठीक है, इसके अंतर्गत आंगनवाड़ी सेंटर कार्य करते हैं, एडब्ल्यूसी, ठीक है, तो इसलिए आईसीडीएस के अंतर्गत ये कार्य करते हैं। मान लो कि यहाँ पर हमने आपको ईयर बताया आईसीडीएस का 1975, क्या बताया, 1975। आपसे कोई पूछ ले आंगनवाड़ी की स्थापना कब हुई थी, तो आप ध्यान रखिए जब आईसीडीएस की स्थापना हुई थी उसी के तहत इसको स्टार्ट किया गया था 1975 में ही, ठीक है। तो ये पॉइंट जितने भी बताए ये आपके एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो चाहे एएनएम का एग्जाम्स हो, CHO, स्टाफ नर्स, कोई भी एग्जाम्स हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर ये लिखा है प्री स्कूल एजुकेशन दी जाती है, यहाँ पर तीन से छः साल के बच्चों को सम्मिलित किया जाता है। कितने बच्चों को, आपको एग्जाम्स में अगर लिखा जाए कितने वर्ष के बच्चों को सम्मिलित किया जाता है, पाँच वर्ष से कम, छः वर्ष से कम, तो आपका आंसर होगा छः वर्ष से कम। जब आपको इस तरह दिया जाए ऑप्शन में प्री स्कूल एजुकेशन दिया जाता है तो आप ध्यान रखिए आईसीडीएस मतलब आंगनबाड़ी केंद्र में दिए जाते हैं। तीन से छः वर्ष के बच्चों को यहाँ पर सम्मिलित किया जाता है जिनकी उम्र तीन साल से छः वर्ष के बीच में होती है, ठीक है। और लैक्टेटिंग मदर मतलब जो अपनी जो माँ होती है अपने बेबी को दूध करा दूध पिलाती है या ब्रेस्ट फीडिंग कराती है, या जो लड़कियाँ जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती है उनको भी यहाँ पर न्यूट्रिशन से रिलेटेड या हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड जानकारी प्रोवाइड की जाती है। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे से समझ गए होंगे, आज के बाद कभी नहीं भूलेंगे आंगनबाड़ी केंद्र से रिलेटेड पॉइंट और आईसीडीएस रिलेटेड पॉइंट, ओके। ये सभी पॉइंट आपके एग्जाम्स के लिहाज से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर दो ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर दो, भारत में मृत्यु का पंजीकरण कितने दिन के अंदर करवाना अनिवार्य है? Within how many days it is mandatory to get the registration of the death done in India. क्या होगा इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिए आप सभी राइट आंसर, इसका जो भी राइट आंसर आपको लग रहा है वो आप राइट आंसर बताइए। भारत में मृत्यु का पंजीकरण कितने दिनों के अंदर करवाना अनिवार्य है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है आपको सिंपल लगे, अगर सिंपल भी लग रहा है तो आपको आंसर बताना है, ठीक है, क्योंकि ये CHO Exams में, एएनएम एग्जाम्स में और भी नहीं जाने कितने पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। Option C is the right answer, इक्कीस दिन। क्या होगा? इक्कीस दिन, ट्वेंटी वन डेज। भारत में जो मृत्यु का पंजीकरण कितने दिन के अंदर करवाना अनिवार्य होता है, वो इक्कीस दिन के अंदर अंतर्गत करवाना अनिवार्य होता है। दो हज़ार अठारह के पीसीएस एग्जाम्स में, यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था और दो हज़ार उन्नीस का जो CHO Exams हुआ था राजस्थान में, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। और भी न जाने कितने एनएचएम के एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। उसी तरह का एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, भारत में जन्म पंजीकरण, ठीक है, जन्म पंजीकरण करवाना कितने दिन के अंदर अनिवार्य होता है, इसका भी आंसर इक्कीस दिन ही होता है। Option C is the right answer. कई जगह कई किताबों में अलग अलग दिया गया, कहीं सात दिन दिया गया, कहीं अट्ठाईस दिन दिया गया है। ये सभी बातें काल्पनिक हैं, ये इसका कोई वास्तविक जीवन से संबंध नहीं है। ऑप्शन सी ही इसका राइट आंसर है, ठीक है, इक्कीस दिन ही राइट आंसर माना जाएगा, ठीक है। पहले था, अमेंडमेंट किए जाते रहते हैं, ठीक है। Option C is the right answer, तो आप ये आंसर ध्यान रखेंगे, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थ्री, क्वेश्चन नंबर आप तीसरा पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। भारत में फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम का प्रारंभ किया गया था, when was the family planning programme started in India. यह भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सेलेक्ट कीजिए राइट आंसर। क्या होगा इसका right answer? According to option you have to select the appropriate answer. क्या होगा इसका right answer? When was the family planning programme started in India. इसका जो राइट आंसर होगा ना वो होगा ऑप्शन ए। क्या होगा? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन इसका राइट आंसर होगा। भारत में फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था 1952, ओके। कब स्टार्ट किया गया था? 1952। अब यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया एक ऐसा देश था पूरी दुनिया में जिसने फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम स्टार्ट किया था पहली बार, ठीक है, दुनिया में मतलब पूरे वर्ल्ड में। ये वर्ड देख लीजिए लिखा है India was the first country in the world, Bharat एक पहला देश था पूरे दुनिया में to have launch a national programme for the family planning in 1952, जिसने क्या है फैमिली प्लानिंग के लिए उन्नीस सौ बावन में स्टार्ट किया था फैमिली प्लानिंग, ठीक है, दुनिया में पहला देश है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर, ये भी एग्जाम्स पिछले ईयर्स पूछा गया था एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस दिन विश्व को स्मॉल पॉक्स से मुक्त घोषित किया था? On which day did the World Health Organization declare the world free from smallpox? क्या है इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिए आप लोग राइट आंसर। विश्व को मुक्त किया गया था, वर्ल्ड को फ्री किया गया था, आपको बताना है यहाँ पर स्मॉल पॉक्स से। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। क्या होगा? ऑप्शन बी। ये लिखा है आठ मई उन्नीस सौ अस्सी। क्या लिखा है? आठ मई उन्नीस सौ अस्सी, एट मई नाइनटीन एटी को विश्व को स्मॉल पॉक्स से मुक्त घोषित किया गया था। घोषित किसने किया था? यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो आप ध्यान रखेंगे डब्ल्यू एच ओ। ओके, किसने किया था? W H O. कब करता है डब्ल्यू एच ओ? ये डब्ल्यू एच ओ तब करता है जब लगातार तीन साल तक कोई केसेज नहीं मिलते, तब डब्ल्यू एच ओ क्या करता है, उस बीमारी से उस देश को या उस प्लेस को मुक्त घोषित करता है। समझ में आ गई ना बात? और प्लेनेट को कर दिया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप फाइव पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। लिखा है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस दिन भारत को स्मॉल पॉक्स से मुक्त घोषित किया था? On which day did the World Health Organization declared India free from small pox? Small pox से फ्री कर दिया था या घोषित किया था डब्ल्यू एच ओ ने, कब किया था? अब इंडिया के लिए बात आई, अगर थोड़ा सा आईक्यू लेवल होगा ना तो ऊपर वाले से आंसर बता पता कर लोगे आप, ठीक है। थोड़ा सा भी अगर आप अपना यहाँ पर दिमाग इस्तेमाल करोगे ना तो आराम से बता लोगे, क्योंकि एक पॉइंट ऊपर बता दिया ना मैंने अभी आपको, और तो बाकी तो मैच ही नहीं कर रहे ऑप्शन ही। देखिए कैसे इसका राइट आंसर होगा ये वाला, अप्रैल 1977, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया ना, दुनिया में जब भी केसेस देखे जाते हैं इनके, ठीक है, और जब लगातार केसेस नहीं देखे जाते, कितने साल तक? 3 साल तक जब लगातार केसेस नहीं देखे जाते तब मुक्त किया जाता है। तो इसका मतलब 77 में 3 प्लस करोगे तो 80 हो जाएगा, 77 में प्लस 3 करोगे तो 80 आ जाएगा। तो इससे पता चलता है कि 80 में जब वर्ल्ड डिक्लेयर्ड हुआ था, इसका मतलब 3 साल पहले इंडिया डिक्लेयर्ड हुआ होगा, ठीक है। बाकी ये ऑप्शन में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन है, ठीक है। बाकी ये आगे के लिखे हैं और इसमें जो लिखा है ना बहुत पहले का लिखा हुआ ऑप्शन है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका बेस्ट आंसर होगा और राइट आंसर होगा। अप्रैल 1977 को भारत को स्मॉल पॉक्स से मुक्त घोषित किया गया था, ठीक है। Option C is the right answer. Okay, next है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर 6। क्वेश्चन नंबर आप सभी 6 पढ़ें, फिर राइट आंसर बताइए क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर। निम्न में से कौन सा एक जलजनित रोग है? Which of the following is a water borne disease? क्या होगा इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिए आप सभी लोग राइट आंसर, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है। निम्न में से कौन सा एक जलजनित रोग है? Which of the following is a water borne disease? बताइए भाई, जो भी आपको लग रहा है कि हाँ ये राइट आंसर, अगर भी नहीं भी लग रहा है तो आप तुक्का मारेंगे, तुक्का मारने का आपका कॉन्फिडेंस बहुत मजबूत हो जाएगा। ओके, तुक्का मारने का मतलब ये होता है, हिंदी में हम लोग बोल देते हैं बड़ा बेहुदा लगता है, लेकिन क्या होता है इसको कहते हैं अपना आईक्यू इस्तेमाल करके आप लोग बता सकते थे राइट आंसर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है टाइफाइड। क्या है? टाइफाइड। ओके, तो ये जलजनित जो बीमारियां होती हैं इसे इंग्लिश में हम वाटर बॉर्न डिसीजेज कहते हैं। क्या कहते हैं? वाटर बॉर्न। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, अब यहाँ पर कुछ जलजनित बीमारियां दिखाई गई हैं, आप देख लीजिए यहाँ पर कौन कौन सी जलजनित बीमारियां हैं, वाटर बॉर्न डिसीजेज कौन कौन सी हैं। कॉलरा सबसे मोस्ट कॉमन है, 5 साल के जो एज के कम के बच्चे होते हैं, ठीक है। अगर एक क्वेश्चन में एग्जाम में ऐसा पूछ लिया जाए आपसे कि वो जलजनित बीमारी कौन सी है जो 5 साल से कम उम्र के बच्चों को ज़्यादा प्रभावित करती है, ज़्यादा होती है, तो आप ध्यान रखेंगे वो बीमारी कॉलरा है जो जलजनित है, मतलब वाटर बॉर्न डिसीजेज है। अब ये लिखा है बोटुलिज्म, ये क्या लिखा है? बोटुलिज्म। ये भी देखिए पानी दिखाया गया ना यहाँ पर, पानी, तो इसका मतलब ये इम्प्योर वाटर है। क्या मतलब है? इम्प्योर वाटर, अशुद्ध पानी है, तो इसी वजह से ये बोटुलिज्म फैल रहा है, डायरिया फैल रहा है, टाइफाइड हो रहा है, ये लिखा है जियार्डिया हो रहा है, कॉलरा हो रहा है, ये लिखा है लेप्टोस्पायरोसिस हो रहा है। ये सारी डिसीजियाँ, ठीक है, ये सारी डिसीजेज आप याद कर लेंगे। ये सारी डिसीज जितनी भी दी गई हैं सारी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हो सकता है नहीं लग रही हूँ कुछ, ठीक है। तो कॉलरा सबसे मोस्ट कॉमन है, कॉलरा और डायरिया, ठीक है, ये पाँच साल से कम की उम्र के बच्चों को ज़्यादा होता है। बोटुलिज्म का मतलब पूछा गया था पब्लिक सर्विस कमीशन के नर्सिंग एग्जाम्स में, इसका मतलब होता है भोजन के साथ या भोजन में जो विषाक्तता होती है, क्या हिंदी में देखिए वर्ड काफ़ी टफ होता है, विषाक्तता, विषाक्तता ऐसे लिखा जाता है। मतलब ये होता है कि टॉक्सिटी फैल जाती है, जो भोजन करते हैं पानी पी लेते हैं, कोई गंदा या इम्प्योर वाटर इंटेक कर लेते हैं, पी लेते हैं, तो सॉरी बोटुलिज्म हो जाता है। क्या हो जाता है? बोटुलिज्म। और बोटुलिज्म का मतलब होता है खाने पीने में, खाने पीने में क्या होता है? विषाक्तता। यही वो ऑप्शन इसी तरह मेंशन किया जाता है जो वर्ड मैं बोल रहा हूँ, खाने पीने में या भोजन या पानी में विषाक्तता होना या इसके माध्यम से शरीर में विषाक्तता होना। ओके, डायरिया वगैरह, लेप्टोस्पायरोसिस को नेक्स्ट उसमें अच्छे से डिस्कस करेंगे क्योंकि थोड़ा बड़ा टॉपिक पड़ जाएगा। इस तरह आप देख सकते हैं ये पानी से फैलने वाली बीमारी है। टाइफाइड ये आपका ऑप्शन था जो ऑप्शन आप पढ़ रहे थे, ऑप्शन सी पे दिया गया था, जियार्डिया वगैरह, ठीक है, ये सभी क्या है, पानी से फैलने वाली बीमारियाँ हैं। समझ में आ गई ना बात? अब देख लीजिए एक इमेज और दिखाया गया आपकी तसल्ली के लिए ताकि आप थोड़ा खुश हों, ठीक है, आप बोर बहुत हो जाते हैं बहुत जल्द, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा हेपेटाइटिस ए मेंशन किया गया, ये भी वाटर बॉर्न डिसीजेज है। कैसे डिसीजेज है? Water borne. ये देखिए कॉलरा का यहाँ पर दिखाया गया बैक्टीरिया वगैरह, ये लिखा है टाइफाइड, ये टाइफाइड के बारे में बताया गया, इसके स्ट्रक्चर से related water borne disease prevention and guideline for the safe drinking. ये लिखा है फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग का मतलब होता है बोटुलिज्म। क्या पढ़ेंगे? बोटुलिज्म। और भी कई चीज़ें हो जाती हैं। तो टाइफाइड पानी से फैलने वाली, गंदे पानी से, प्रदूषित पानी से, cholera, hepatitis C, food poisoning, ये सभी प्रदूषित पानी से फैलने वाली बीमारियां हैं, या यूं कहेंगे जल जनित बीमारियां। कैसी बीमारियां हैं? वाटर बॉर्न डिसीजेज या कहेंगे जल जनित बीमारियां। ओके, अब जल जनित का मतलब होता है जल से जनित होने वाले, जल से जन्म लेने वाली बीमारियाँ। अब आप क्वेश्चन नंबर एट पढ़ेंगे, सॉरी क्वेश्चन नंबर आप सेवन पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लिया, कॉपी चीटर्स। क्वेश्चन नंबर आप पढ़ेंगे सेवन। निम्न में से कौन सी बीमारी कुपोषण के कारण नहीं होती है? Which of the following disease is not caused by the malnutrition. फिर भी आप यहाँ पर राइट आंसर बताएंगे, फिर भी आप बताइए यहाँ पर क्या होगा, कौन सी बीमारी कुपोषण के कारण मतलब मल न्यूट्रिशन के कारण नहीं होती है? उसका मतलब कोई जरिया और है। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि मल न्यूट्रिशन वाली बीमारियां कौन सी होती हैं। इतना वर्ड आप समझ गए ना, बहुत कुछ समझ जाओगे। नहीं आता अभी मैं बताता। ओके, इसका जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन सी होगा। क्या ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है? डायबिटीज लिखा गया है। क्या लिखा है यहाँ पर? डायबिटीज। अब हम आपको बता दें कुपोषण के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं। जैसे कि विटामिन्स होता है, मिनरल्स होते हैं। क्या होते हैं? विटामिन्स और मिनरल्स। विटामिन और मिनरल्स से रिलेटेड या इनकी कमी से विटामिन, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इनकी कमी से आपको कोई भी बीमारी होती है तो उसे कहते हैं कुपोषण की वजह से हो गया। क्या हो गया? कुपोषण। विटामिन्स, मिनरल्स, समझ में आ रही ना बात मेरी?
देखिए विटामिन से लिखा है प्लस मिनरल मतलब होता है खनिज प्लस प्रोटीन प्लस कार्बोहाइड्रेट, इनकी कमी से जो बीमारी होगी उसे हम कहते हैं कुपोषण का बंदा शिकार है या कोई भी बच्चा शिकार है, ठीक है, या इसकी वजह से इसकी कमी से ऐसा विटामिन मिनरल मतलब खनिज, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी से जो बीमारियां होंगी वो कुपोषण से संबंधित बीमारियां होती हैं। लेकिन जो डायबिटीज़ दिया गया है ना, ये किसी से रिलेटेड नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? ये इसलिए रिलेटेड नहीं होती क्योंकि ये जो इंसुलिन की मात्रा होती है, इंसुलिन एक तरह का हार्मोन्स पाया जाता है जो लैंगरहैंस के बीटा सेल से स्रावित होता है। तो ये इंसुलिन जो होता है ये एक हार्मोनल्स, हाँ हार्मोन्स की कमी की वजह से, या यूँ समझे आपको बताया भी गया है कई बार ये हार्मोन्स की कमी की वजह से होता है। और इंसुलिन में एक तत्व पाया जाता है जिसे जेडन कहा जाता है, जिंक कहा जाता है, ठीक है। ये एग्जाम्स में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है इंसुलिन में कौन सा तत्व या एलिमेंट्स पाया जाता है, तो जेडन पाया जाता है, जिंक। कभी-कभी जिंक इस तरह नहीं लिखा जाता जिस तरह आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, कभी-कभी जस्ता लिख दिया जाता है, ठीक है, जस्ता लिख दिया जाता है, तभी आप इससे अपना काम चला लेंगे, ठीक है, आपको ज़्यादा नर्वस नहीं होना, अपना काम चलाना है आपको। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर एट। क्वेश्चन नंबर आप एट पढ़ें फिर राइट आंसर बताइए। निम्न में से प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल के तत्वों में शामिल है elements of primary health care include, क्या होगा इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिए आप लोग राइट आंसर जो भी आपको लग रहा है। निम्न में से प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल के तत्वों में शामिल है, इंक्लूडेड किए गए हैं। ऑप्शन इसका होगा right answer option D is the right answer. ये लिखा है उपरोक्त तो सभी, ऑल ऑफ द एबव, आधारभूत साफ सफाई, टीकाकरण, वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन, मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य सेवाएं, ठीक है, ये सभी प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल में शामिल हैं, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर नाइन। क्वेश्चन नंबर आप नाइन पढ़ेंगे फिर राइट आंसर बताएंगे। ये लिखा है राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति कब घोषित की गई थी? When was the national health policy announced. ये वर्ड ध्यान रखेंगे आप, N H P, national health policy, not programme. Okay, तो आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना वो ऑप्शन डी होगा। क्या ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा? उन्नीस सौ बयासी। बहरहाल हम आपको बताना चाहेंगे आप यहाँ पर उन्नीस सौ तिरासी लिखिए, ठीक है, आप यहाँ पर उन्नीस सौ तिरासी लिखिए क्योंकि घोषणा की गई थी, अनाउंसमेंट किया गया था, लेकिन ये कंप्लीट रूप से नाइनटीन एटी थ्री में, ठीक है, नाइनटीन एटी थ्री में से मतलब इम्प्लांट किया गया था। तो ऑप्शन डी, ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अनाउंसमेंट किया गया था उन्नीस सौ बयासी में, लेकिन अगर उन्नीस सौ बयासी ना लिखा हो तो उन्नीस सौ तिरासी आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा, या यूँ कहें एक सौ एक परसेंट होगा राइट आंसर, ठीक है।
तो आप देख ध्यान रखिए, ये लिखा है, देखिए हमने ऑप्शन डी में तो ले लिया है, उन्नीस सौ तिरासी भी लिया है, बयासी तिरासी दोनों लिए जा सकते हैं क्योंकि ये अनाउंसमेंट हुआ था उन्नीस सौ बयासी में, लेकिन ये एक पॉइंट लिखा था first N H P national health policy in nineteen eighty three has it its goal access to the primary care for the everyone in India by the two thousand. ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, अनाउंसमेंट किया गया था उन्नीस सौ बयासी में, और इसमें किया क्या गया था दो हज़ार तक, दो हज़ार तक भारत सरकार क्या करेगी, ये लिखा है goal its goal to primary care for everyone, मतलब दो हज़ार तक जितनी प्राइमरी केयर होती है, प्राथमिक जो स्वास्थ्य देखभाल होती है, प्रत्येक लोगों तक पहुंचना। कब तक? दो हज़ार तक। कब शुरू किया गया था? शुरू किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। अनाउंस कब किया गया था? उन्नीस सौ बयासी में। समझ में आ गई ना बात? उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, कन्फ्यूजन भी दूर हो गए होंगे। बाकी आपको सभी कुछ एडिट कर दिया जाता है लास्ट में। क्वेश्चन नंबर आप सभी टेन पढ़ेंगे और ये लास्ट क्वेश्चन होगा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टेन। जो भी डिटेल्स बताई जाएगी आप इसे कान खोल के सुनेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन, बीमारी को बढ़ने से रोकने के लिए किया जाने वाला उपाय क्या कहलाता है? What is the measure taken to stop the progression of the disease called? क्या होगा इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिए आप लोग राइट आंसर जो भी आपको लग रहा है। What is the measure taken to stop the progression of the disease called? देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप राइट आंसर बताएंगे, जैसे कि ऑप्शन दिए गए हैं आपकी स्क्रीन के सामने। इसका जो राइट आंसर होगा ना वो होगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी। ये लिखा है सेकेंडरी रोकथाम। देखिए यहाँ पर सेकेंडरी लिखा है, इंग्लिश में भी सेकेंडरी लिखा है। बाय the way English में सेकेंडरी ना लिखा जाए तो माध्यमिक लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? माध्यमिक रोकथाम। क्या लिखेंगे हम इसे? माध्यमिक रोकथाम। काम चला लीजिएगा आप, कोई इतना बड़ा वर्ड नहीं है, माध्यमिक और सेकेंडरी बात वही है, ठीक है। तो माध्यमिक रोकथाम कहते हैं। अब ये आप कैसे समझें कि माध्यमिक है, चलो समझ लेते हैं इसे। बीमारी को बढ़ने से रोकने के लिए किया जाने वाला उपाय क्या कहलाता है? सेकेंडरी के अंतर्गत आता है। थोड़ी डिटेल्स दी गई, बाकी बातें सभी हिंदी में समझाएंगे, आपको समझ में आ जाएंगे। लिखा है secondary prevention a form of early disease detection identifies the individuals with the high risk factor or the preclinical disease through the screening and regular care to prevent the onset of the disease. ये सेकेंडरी के बारे में बताया गया। समझ में आ गई बात? चलो कोई बात नहीं, नहीं आई तो ठीक है। अब हम आपको बताते हैं सेकेंडरी में होता क्या है। सेकेंडरी में बीमारी को, जैसे कि कोई भी बीमारी होती है, मान लो कि कोई भी बीमारी आपके यहाँ इंटर कर गई, आपके यहाँ कोई बीमारी इंटर कर गई, अब आप इसका अगर रोकथाम करेंगे तो ये सेकेंडरी कहलाएगा। क्या करेंगे? सेकेंडरी कहलाएगा। मान लो कोई बीमारी है ही नहीं, कोई बीमारी है ही नहीं और आप पहले से उसका देखभाल कर रहे हैं, पहले से आप उसके प्रति जागरूक हैं और उसका उपाय आपने सोच लिया, तो वो प्राइमरी कहलाता है, प्राइमरी कहलाता है। समझ में आई? एग्जाम्पल के तौर पर आप समझेंगे, जैसे कि मान लो किसी भी हॉस्पिटल में एक बेबी पैदा हुआ, कौन पैदा हुआ? बेबी ने जन्म लिया। किसी भी हॉस्पिटल में एक बच्चा जन्म लेता है, ठीक है, और बच्चे को कोई भी बीमारी नहीं है, फिर भी हम उसे बीसीजी ठोक देते हैं, ओपीवी जीरो दे देते हैं, हेपेटाइटिस बी दे देते हैं। क्या दे देते हैं? हेपेटाइटिस बी, बीसीजी दे दिया, हेपेटाइटिस बी दे दिया, ओपीवी दे दिया, ठीक है। ये सभी चीज़ें हम उसे दे देते हैं, विटामिन के भी दे देते हैं उसे। समझ में आ रही ना मेरी बात? तो ये भाई प्राथमिक के अंतर्गत आएगा। किसके अंतर्गत आएगा? प्राथमिक के अंतर्गत। प्राथमिक के अंतर्गत उन्हें रखा जाता है जो चीज़ें फैली नहीं है, है नहीं है, लेकिन हमें पहले से अवेयर कर दिया जाता है, पहले से हमारे बेबी में ना फैल जाए ये बीमारियां, इसलिए हम लोग जो वैक्सीनेशन करते हैं प्राथमिक के अंतर्गत आता है। कई बार ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, वैक्सीनेशन को निम्न में से किसके अंतर्गत रखा गया है? प्राथमिक रोकथाम और माध्यमिक रोकथाम और तृतीयक रोकथाम मतलब टर्टरी। तो आप ध्यान रखेंगे प्राइमरी प्रिवेंशन, सेकेंडरी प्रिवेंशन और एक होता है टर्सरी प्रिवेंशन। तो तो आप ध्यान रखेंगे जो वैक्सीनेशन होता है ये प्राथमिक प्रिवेंशन के अंतर्गत आता है। तो इसीलिए बेबी को बीमारी नहीं थी और हमने उसे पहले से दे दिया डोज ताकि उसे बीमारी ना फैले। तो बीसीजी, ओपीवी, हेपेटाइटिस बी ये सभी दे दी जाती है ना जन्म के समय, उसको थी नहीं बीमारियां लेकिन दे दी गई, ठीक है। पहले से पहले उसका पूरा कवच बना दिया गया ताकि इसे बीमारी ना फैले, तो इसे हम प्राथमिक कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर एक मोटा सा एग्जाम्पल आप समझ लीजिए, हो सकता है आ, किसी को ना समझ में आ रहा हो। मान लो कि आप एक बाइक चलाते हैं और घर से आप हेलमेट लगा के निकलते हैं। क्या लगा के निकलते हैं आप? हेलमेट लगा के आप घर से अपने निकलते हैं, <coughs> सॉरी, आप हेलमेट लगा के निकलते हैं। तो आपको ये बात पता नहीं कि आपको एक्सीडेंट हो जाएगी या आपको पता है कि आप कभी भी चोट लग सकती है, ठीक है। तो आप जो हेलमेट लगा के घर से पहले ही चलते हैं, ना लगा के चलो, हो सकता है कहीं भिड़ जाओ और आपका सर फट जाए, ठीक है। जब सर फट जाएगा तो बाद में जो किया जाएगा वो सेकेंडरी कहलाएगा। बाद में अगर आपको पट्टी अट्टी हेलमेट पहना जाएगा वो सेकेंडरी कहलाएगा। पहले से आप अवेयर हो, पहले से आप अवेयर हो, पहले से आप हेलमेट लगा के चल रहे हैं ना, तो इसका कहेंगे प्राइमरी प्रिवेंशन कर रहे हैं आप। कौन सी प्रिवेंशन कर रहे हैं? प्राइमरी। जैसे कि आपको बीसीजी के मैंने बारे में एग्जांपल के तौर पर आपको समझाया कि बीसीजी या ओपीवी जो भी टीके दिए जाते हैं, बीमारी होती नहीं बालकों को, फिर भी दे दिया जाता। इसका मतलब हम पहले से प्री प्लान्ड हैं और हम प्राइमरी प्रिवेंशन कर रहे हैं। समझ में आ गई होगी आपको बात मेरी, जो भी मैंने आपको बताया अच्छे से समझ गए होंगे। और हाँ, आपको बता दें जो टर्टरी वाला तीसरा वाला, ठीक है, तृतीयक रोकथाम, इसमें क्या होता है, किसी भी चीज़ का रिहेबिलिटेशन, रिहेबी सॉरी रिहेबिलिटेशन देखा जाता है, मतलब स्वास्थ्य लाभ प्राप्त किया जाता है। किसी भी चीज़ को पूरी तरह कंप्लीटली खत्म कर दिया जाता है, ठीक है, स्वास्थ्य लाभ की आकांक्षा की जाती है, तो वो तृतीय के अंतर्गत आता है। किसके? टर्टरी प्रिवेंशन के अंतर्गत आता है। समझ में आ गई ना बात? अच्छा, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए हैं इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और जो लोग हमारे पीडीएफ नोट परचेज करना चाहते हैं किसी भी नर्सिंग एग्जाम्स के लिए, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, या एएनएम के लिए, या और भी कोई एग्जाम्स हो, जो भी आपके नर्सिंग से रिलेटेड एग्जाम्स हैं, आप हमारे पीडीएफ नोट परचेज कर सकते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स है जहाँ पर आप कमेंट करते हैं, ठीक है, वहीं पर हमारा व्हाट्सअप नंबर ऊपर दिया जाता है। और यहाँ पर भी अभी हम बता देंगे आपको, क्योंकि बहुत से लोग ढूंढते ही रहते हैं, मिलता ही नहीं है, क्योंकि कई जन्मों से ढूंढ रहे हैं, मिला ही नहीं आज तक बोलते।
और हाँ, जो लोग एएनएम की हमारी पेड क्लासेज लेना चाहते हैं, किसके लिए? एएनएम एग्जाम्स के लिए, UPSSSC के लिए या किसी भी स्टेट से आप हैं, एएनएम की हमारी पेड क्लासेज लेना चाहते हैं तो वो लोग हमारी पेड क्लासेज ले सकते हैं। और इससे भी बेटर आपको वहाँ पर पढ़ाया जाता है, बड़ी क्लासेज होती हैं और वहाँ पर पहले थ्योरी वगैरह पढ़ाया जाता है, आपका जो सिलेबस है वो पहले कंप्लीट किया जाता है, फिर बाद में आपको एमसीक्यू एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन सभी कुछ अच्छे से कराए जाते हैं, ठीक है। तो जिन्हें भी लेना है क्लासेज वो ले सकते हैं, क्योंकि एक महीने का समय है आपके एग्जाम्स के लिए, अच्छे से आपकी तैयारी करा दी जाएगी। और अब वहाँ पर डेली मैराथन क्लासेज चलेंगी, ठीक है। आपका सात तारीख के आसपास आपकी मैराथन क्लासेज स्टार्ट होंगी, ठीक है। बहुत बड़े लेवल से आपकी तैयारी करा दी जाएगी ताकि आप सभी का सिलेक्शन हो। जिन्हें भी विश्वास है GS India पर, वो लोग जरूर क्लास को अटेंड करें, जरूर क्लास पेड क्लासेज ज्वाइन करें। और जो फीस है वो अठारह सौ रुपये रखी गई आपके कंप्लीट कोर्स के लिए। इसी में लाइव क्लासेज, पीडीएफ मटेरियल आपको सब कुछ प्रोवाइड कर दिया जाएगा एएनएम के लिए, ठीक है। एएनएम के लिए, नॉट स्टाफ नर्स, ठीक है, स्टाफ नर्स सीएचओ के लिए नहीं, ये हम बाद में आप डिसाइड करेंगे, ठीक है। ये एएनएम के लिए अभी चल रहा है, ओके। कंप्लीट आपकी तैयारी करा दी जाएगी विद इन टाइम। जितने भी आपके चैप्टर हैं, थर्टी एट आपके चैप्टर हैं और थर्टी एट को विद इन टाइम कंप्लीट कर दिया जाएगा, रिवीजन टेस्ट सब कुछ करा दिया जाएगा, ठीक है। जिन्हें भी बिलीव है वो लोग हमारी क्लासेज को अटेंड कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर रहा, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मेंशन किया गया है तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह six three zero six seven eight two nine one eight, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप अपना नाम लिखेंगे, अपने ज़िले का नाम लिखकर हमें मैसेज करेंगे, ठीक है। और साथ में लिखेंगे कि आपने कौन सा कोर्स किया है, एएनएम है तो एएनएम, जीएनएम है तो जीएनएम, या आपने जो भी किया है बीएससी नर्सिंग किया है तो भी आप मेंशन करेंगे कि हाँ आपने बीएससी नर्सिंग किया है, तो वो लोग हमें अपना नाम, अपने ज़िले का नाम लिखकर हमें मैसेज करेंगे, ठीक है। इन फ्यूचर हमारी क्लासेज स्टाफ नर्स सीएचओ के लिए भी होंगी, ठीक है। स्टाफ नर्स सीएचओ के लिए, ईएसआईसी एग्जाम्स के लिए भी होंगी और रेलवे डीएसएसबी के लिए भी स्टार्टेड रहेंगी क्लासेज हमारी होंगी, ठीक है। In future as soon as possible I will start the class of the staff nurse the CHO okay and the other competitive exams. तो अभी बहरहाल एएनएम के लिए क्योंकि इनका एग्जाम्स है और काफ़ी लंबे समय बाद इनकी वैकेंसी आई हुई है, तो आप लोग चूके नहीं, अच्छे से आपकी तैयारी कराई जाएगी ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो सके। तो आप ये इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या विजिट कर सकते हैं, ओके। अच्छा, चलते हैं, आपसे जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care. और हाँ, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you, thanks for watching friend, bye and take care now.